इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति।
इस ज्ञान से क्लेश का जन्म हुआ कि प्रेम का जन्म हुआ। और यदि ये आराधना से जन्मा हुआ ज्ञान होता है तो एक दूसरे को समझ करके लेता है, एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर लेता है। वो इस बात को स्वीकार कर लेता कि क्षयोपशम के अनंत प्रकार है, अनंत प्रकार है, जिसका जैसा क्षयोपशम है वैसा उसको समझ में आ रहा है। मुझे मेरा ऐसा क्षयोपशम है इसलिए मुझे ऐसा समझ में आ रहा है, उसका ऐसा क्षयोपशम है इसलिए उसको ऐसा समझ में आ रहा है। योगीराज श्री हसमुख मुनि जी महाराज साहब अनकई में अब नहीं रहे। जब भी उनसे बात होती थी वो दो बातें बड़ी गजब के बोलते थे। मैं जब भी, क्योंकि मेरा स्वभाव थोड़ा सा उस समय अलग था, इस पर कमेंट्स करो, उस पर कमेंट्स करो, उस पर कमेंट्स करो, उस पर कमेंट्स करो, उस पर कमेंट्स करो, कमेंट्स का वो पोस्ट मास्टर का ठप्पा ही लेकर के चलता था मैं। वो बड़े हँसते हँसते मुझे कहते थे, अरे जिसका जैसा क्षयोपशम है वैसा उसका ज्ञान है। इतनी गहरी बात थी वो कि जैसा उसका क्षयोपशम है वैसा उसका ज्ञान है। ये कहाँ से आएगा? ये दिल से आएगा, ये दिमाग से नहीं आएगा। दूसरे को समझ करके लेने का सामर्थ्य दिमाग से नहीं आता, दिल से आता है। इसलिए श्रुत आराधना है, इसलिए स्वाध्याय की परंपरा को मैं आदर देता हूं, रिस्पेक्ट करता हूं। मैं कोई स्वाध्याय के खिलाफ नहीं बात करता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि आज मुझे आवश्यकता लोगों के पास आराधना की है कि लोग इस आगम को अपने घर में एक पवित्र परमात्मा के ग्रंथ के रूप में स्थापित करें। आज यदि आपके बच्चे को कोई जाकर के पूछे या आपको भी पूछे, कोई बाहर वाला पूछे कि तुम्हारा पवित्र शास्त्र कौन सा है, क्या जवाब दे पाओगे?
इससे बढ़कर के और मुझे लगता है कि एक सोशल लेवल पर, एक सोसाइटी के लेवल पर, एक कम्युनिटी के लेवल पर एक मुस्लिम को जाकर के पूछो कि तुम्हारा पवित्र ग्रंथ कौन सा है, एक क्रिश्चियन को जाकर के पूछो, एक हिंदू को जाकर के पूछो, एक पारसी को जाकर के पूछो, एक सिख को जाकर के पूछो, उनके पास इसका उत्तर है। जैन के पास। एक प्रयास करिए कि आगम आपके घरों में एक पवित्र आगम के रूप में प्रतिष्ठित हो जाए। ऐसी श्रद्धा इसके प्रति आपके मन में निर्माण हो जाए कि मेरे परमात्मा के आशीर्वाद है, ये मेरे परमात्मा के वरदान है। ये भाव आपके मन में जन्मे तो ये इक्कीस दिन का अनुष्ठान सार्थक होगा। इक्कीस दिन के लिए नहीं, लाइफ लॉन्ग के लिए। ऐसे बीज मत बोइए कि जिनको कल ही फल लग जाए और कल ही उनकी उम्र पूरी हो जाए। अब देखते हैं खेती की तरफ, एक ज्वारी होती है, गेहूँ होता है, घास होता है, उसको फल लग गया, फसल समाप्त हो गई। फल लगा, फसल समाप्त हो गई। एक आम का पेड़ है, एक नारियल का पेड़ है, एक सुपारी का पेड़ है, उसको फल लगते ही पेड़ समाप्त नहीं होता है, उसको हर साल फल लगते रहते हैं। और सुपारी के पेड़ को तो तीस तीस साल, चालीस चालीस साल तक फल लगते हैं सुपारी के पेड़ को। और एक बार पेड़ लगा दिया कि बस फिर फल लेते चले जाओ। तो कैसी फसल लेनी, एक फल आ गया, फसल समाप्त हो गई। कि ऐसी फसल बोनी कि एक बार पेड़ लगा लो और फल उसको जन्म जन्मांतर तक आते ही रह जाए, जन्म जन्मांतर तक आते रह जाए। गुरु गोविंद सिंह का एक स्वयं को लेकर के कमिटमेंट था, बड़ा गजब का कमिटमेंट था। मैं बहुत उसको दिल से याद करता हूं। एक चिड़िया से बाज को लड़ाओ तो गुरु गोविंद नाम धराओ। चिड़िया को बाज से लड़ाओ तो गुरु गोविंद नाम धराओ।
और ये उन्होंने करके बताया है। उस समय सारे मुगल बाज थे और हिंदू सारी चिड़िया थी। उन्होंने हिंदू को ऐसा जान फूकी, उनमें ऐसी जान फूकी कि एक सवा लाख के बराबर हो गया है। मैं आज पहली बार बोल रहा हूं, अगला वाक्य मैं पहली बार बोल रहा हूं, ये वाक्य मैं बहुत बार बोल चुका हूं। मैंने भी 1979 में स्वयं के साथ एक कमिटमेंट करा हुआ है और उस कमिटमेंट के तरफ मैं बढ़ता जा रहा हूं। पूरे विश्व को महावीर को कबूल कराऊंगा तो ही प्रवीण ऋषि नाम धराऊंगा। एक कमिटमेंट है स्वयं के साथ, ये दूसरों के साथ की कमिटमेंट नहीं है, ये मेरे अपने साथ की कमिटमेंट है। और तीर्थंकर परमात्मा की गुरुदेव की कृपा है और उसके अलग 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 कार्यक्रम चल रहे हैं, अलग अलग कार्यक्रम, क्योंकि एक कार्यक्रम से समाज को नहीं चलाया जा सकता है। एक प्रोग्राम लेकर के कोई गवर्नमेंट नहीं चल सकती। गवर्नमेंट के लिए तो सारे डिपार्टमेंट संभालने पड़ते हैं। और यदि आपको शासन निर्माण करना है, मैं क्यों बात कर रहा हूं आज आपके साथ कि कल सुधर्मा स्वामी का उत्तराधिकारी के रूप में अभिषेक होना है। कल शायद बात करने का उतना अवसर मेरे पास नहीं रहेगा। एक तीर्थंकर का उत्तराधिकारी बनना है, एक सूर्य का उत्तराधिकारी बनना है। कल्पना कर सको तो करो, एक विराट संघ का उत्तराधिकारी बनना है और वो दायित्व तब निभाना है कि जब प्रभु नहीं है। मैं केवल सोचने के लिए कह रहा हूं आज आपको, भगवान महावीर के निर्वाण होने के 48 मिनट के बाद इंद्रभूति गौतम स्वयं भगवान हो जाते हैं, उनको केवल ज्ञान हो जाता है। अब संघ और समाज के सामने दो ऑप्शन है, एक तरफ केवल ज्ञानी है और एक तरफ सुधर्मा स्वामी है। एक सूरज है और एक दिया है। किसको चुनना है? सूरज को चुनना कि दिए को चुनना है?
नहीं, उत्तराधिकारी एक ही होता है। एक सूरज है और एक दिया है, और शासन में सूरज को नहीं चुना गया, दिए को चुना गया है। हाँ, यस, बहुत गहरा कारण है कि सूरज कभी नहीं बोलेगा कि भगवान महावीर ने ऐसा फरमाया है। सूरज ये ही बोलेगा कि मैं ऐसा जानता हूं। केवल ज्ञानी जब भी बोलेगा क्या बोलेगा? मैं ऐसा जानता हूं। उसके माध्यम से ज्ञान पहुंचेगा, प्रभु नहीं पहुंचेंगे। और संग तब चलता है जब प्रभु को पहुंचाया जाता है। नोट कर लीजिए बात को, दिल में नोट कर लीजिए। लेगेसी तभी तैयार होती है जब परंपरा बनती है, और सूरज की परंपरा नहीं बनती है। सूरज कभी नहीं कहेगा कि मैंने ऐसा सुना है। केवल ज्ञानी केवल इतना ही बोलेगा कि मैं ऐसा जानता हूं, तो ज्ञान पहुंचेगा, लेकिन प्रभु महावीर दुनिया के पास नहीं पहुंचेंगे, प्रभु महावीर के शब्द नहीं पहुंचेंगे। इस बात को आज गहराई से समझिए, तब कल सुधर्मा स्वामी का अभिषेक करते समय आपको आनंद आएगा। क्यों सुधर्मा स्वामी को चुना है? केवल इसलिए चुना है कि दुनिया के पास ज्ञान नहीं पहुंचाना है, प्रभु को पहुंचाना है, प्रभु के वचन पहुंचाने हैं, प्रभु के वचन पहुंचाने, प्रभु पहुंचाना ये महत्वपूर्ण था। और ये काम सुधर्मा स्वामी ही कर सकते थे। वही ये बोलते हैं, सुयम में अवसम तेनम भगवया एवं मक्खायम। परमात्मा ने ऐसा फरमाया, ऐसा मैंने सुना है। अरे बहुत बड़ी समस्या है। कुछ केवल ज्ञानी हो जाते हैं, वो किसी का रेफरेंस नहीं देते हैं, उनको रेफरेंस देने की जरूरत नहीं है। और कुछ अहंकारी होते हैं, दो प्रकार होते हैं ना, रेफरेंस नहीं देने वाले के दो प्रकार होते हैं। कुछ अहंकारी होते हैं जो रेफरेंस नहीं देते कि हाँ मैंने वहां से सुना है।
और इसको मैं, इस समस्या से मैं गुजर रहा हूं, इस समस्या से मैं गुजर रहा हूं। अरमिजा के कार्यक्रम चल रहे हैं, मोर देन 4000 ट्रेनर हो चुके हैं। अभी 500-700 ट्रेनर का आपके 24-25 तारीख को आपके रायपुर में सर्टिफिकेशन होने जा रहा है। पहली बार इतनी विराट संख्या में एक साथ ट्रेनर का सर्टिफिकेशन होने जा रहा है। वहां मैं एक समस्या को महसूस करता हूं। कुछ ट्रेनर होते मेरे जो अपने आप को एक्सपोज करना चाहते हैं, उन्हें परमात्मा की आवश्यकता नहीं, उनको गुरु की आवश्यकता नहीं। वो लेते सब कुछ यहां से है, लेते सब कुछ है यहां से है, लेकिन आगे जब बात पहुंचाते हैं तो स्वयं के नाम से पहुंचाते हैं। बहुत बार उनको समझाया गया कि नहीं, ऐसा मत करो, इससे तुम अपने गुरु की, परमात्मा की अवज्ञा कर रहे हो, ज्ञानावरणीय कर्म का बंध कर रहे हो। लेकिन अहंकार सत्य को स्वीकार करने देता नहीं। सुधर्मा स्वामी की महत्ता क्या है, सुधर्मा स्वामी की विशेषता क्या है? उन्होंने कहीं पर भी स्वयं को प्रेजेंट नहीं किया है, कहीं पर भी स्वयं को प्रेजेंट नहीं किया। वो केवल प्रेजेंट करते हैं परमात्मा महावीर को। हम किसको प्रेजेंट करते हैं? और जब तक हम अपने आप को प्रेजेंट करेंगे तब तक प्रभु महावीर दुनिया में नहीं पहुंचेंगे। जब तक मैं मेरी परंपरा को प्रेजेंट करूंगा मैं धर्म को नहीं पहुंचा सकूंगा। जब तक मैं मेरे गुरु को प्रेजेंट करूंगा मैं परमात्मा को नहीं पहुंचा सकूंगा। यदि मुझे परमात्मा को पहुंचाना है तो मुझे स्वयं को जीरो करना ही पड़ेगा। मैं स्वयं को जीरो करे बिना परमात्मा को नहीं पहुंचा सकता हूं। इस सुधर्मा स्वामी के कैरेक्टर की सबसे सुंदरतम बात है, अनूठी बात है, जिसकी आज मेरे शासन को बहुत बड़ी आवश्यकता है। मोर देन पंद्रह हजार साधु साध्वी है, जिन शासन के मोर देन पंद्रह हजार के ऊपर साधु साध्वी है। काश ये सारे साधु साध्वी केवल भगवान महावीर को प्रेजेंट करने लग जाए तो दुनिया का नक्शा चेंज होने में समय नहीं लगेगा।
इक्कीस दिन का अनुष्ठान तुम्हारे सामने था, इसमें केवल भगवान महावीर को ही प्रेजेंट किया गया। क्यों नहीं जयकारा लगाता था? एक भगवान महावीर के अलावा किसी का नाम क्यों नहीं ले रहा था? आप कल्पना कर सकते हो कि बिना गुरुदेव का जयकारा लगाए बिना मैंने रहना मेरे लिए कितनी बड़ी कसौटी है। लेकिन मेरा एक ड्रीम है क्या सुधर्मा स्वामी बन करके ही प्रभु को पहुंचाया जा सकता है और वो बनना चाहिए। यह आपसे आग्रह मेरा है। क्यों सुधर्मा स्वामी का अभिषेक है? आप देखिए जो भी दुनिया में धर्म फैले हैं उनके तरफ देखिए आप लोग, उन्होंने सुधर्मा स्वामी का कैरेक्टर फॉलो किया है। कोई पादरी भूल करके ये नहीं बोलता है कि मैं ऐसा बोलता हूं। पादरी एक ही बात बोलता है कि जीसस ने ऐसा बोला है।
जय जिनेन्द्र। मेरा नाम नेहा जैन है और मैं अरहम योग की ट्रेनर हूँ। अरहम योग में वो साधना, आसन, एक्सरसाइजेस सिखाई जाती है जिसके माध्यम से हम अपने अंदर की सुप्त और गुप्त ऊर्जा को एक्टिवेट करते हैं। आज के इस तनावपूर्ण जिंदगी में जहां हम काम के भागदौड़ में लगे रहते हैं, वहीं अपनी मेंटल हेल्थ और इनर सेल्फ को इग्नोर कर देते हैं। अरहम योग में हम अपने माइंड, बॉडी एंड सोल को बैलेंस में लाते हैं, जिससे हमारी छिपी हुई शक्ति अनलॉक होती है। जानिए इस रहस्य को, सीखें और सिखाइए। गुरुदेव ऋषि प्रवीण द्वारा सिखाया गया ये छह महीने का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं 9 जनवरी 2024 से। जुड़िए हमारे साथ दुनिया के कोई भी कोने से ऑनलाइन क्लास के द्वारा रात साढ़े आठ से दस बजे। Be the change maker, join us today. धन्यवाद।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।